मनिपूर मुद्दे पर सुप्रिम कोर्ट आकरोष जता रहा है आज हम अभी तक के मनिपूर के हालाद से वाकिफ हैं इस संदर में उच नियाले का क्या कहना है इस वीडियो में आज हम जानेंगे नमस्कार आज पूरे तीन मेने हो गए पर मनिपूर की तस्वीर में ज्यादा सुधार नहीं आई है देश की आम जनता की निगाहे अब पूरी तरह सिस्टेम पर टिका हुआ है देश का वराज जिसे स्कॉट लैंड ऑफ दी इस्ट कहा जाता है आज अपने ही लोगों के खू आए हैं बहुत हुई पर मनिपूर की चीख तब तक दवी रही जब तक उन दो बेटियों को उस दोड़ से गुजरना ना पड़ा हो हलाके करीब बीस दिन पुरानी वो वीडियो जब सामने आई तो इसकी गूंज सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंची और इस मामले में खिर मनिपूर की हिंसा इतनी बेकाबो क्यों हुई हमामलों के भी कई सवाल हैं और उन सारे सवालों का जवाब हमेशाए बहुत चलना चाहेगा सुप्रिम कोर्ट इस बात पर भी चकित है कि अभी तक के 6000 से भी ज्यादा एफायर में सिर्फ कुछी मामलों में कुछी लोग के लिए अपने हाथों में बंदूग लेने पड़ रहे हैं और अफकोर्स कुछ तो हिंसा करने के लिए बंदूग उठा रहे हैं खोड ऐसा मान रही है कि मनिपूर में इतने जुर्म हुए है कि अभी से सीवाई को भी सौपना ना मुंकिन है अभी तक कि जो 6000 के करीब एफ 2023 को घटी थी और जिसका जिरो एफायर 18 मई को किया गया था तो उस पर कारवाई करने में इतनी देरी क्यों हुए यहां सुप्रीम कोर्ट पुलिस वालों के एक्शन से भी संतुस नहीं है जिन महिलाओं के साथ बचसुली की हुई उनके कथन के मताबिक पुलिस नियुने खुद भीर के हवाले की थी पर अगर हम इसमें जरा मैसूस करें तो मेरे खाया से पुलिस ने उन्हें खुशी से भीर को नहीं सोपी होगी भीर उन पर भारी पर गई होगे और उनसे उन महिलाओं को शायद छीन ले गई होगी लेकिन कोर्ट ने सवाल किया है कि क्या उस प मनिपूर के हादसे और खास करके महिलाओं से जुड़े उस हादसे को दबाए नहीं जा सकता और जैसे कि मैंने पहले का साथ अगस्त यानि मंडे यानि कल इस केस की सुनवाई हैं अदालत का फैसला जो भी हो पर मनिपूर के इस हालत के जिमेदार ये खुद यहां के नाग मैंने मनिपूर पर अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि यहां मैथे और ट्राबल्स दोनों ही समुधाय के लोग मैं तो कहूंगा ज्यादातर लोग एक दूसरे का सहारा बन रहे हैं एक दूसरे का साथ देरे उनके मदद कर रहे हैं यहां इंसानित पूरी तरह मरी न कुछ ही मुठी बर लोगों का इंट्रेस्ट है या आग लगी नहीं लगाई गई है मैंने जानता वो कौन है पर एक बात तो सच है कि हम बेवजा मर रहे हैं बेवजा मार रहे हैं आज मनिपूर और हर्याना एक उधारन है आज कितनी शर्म की बात है कि यहां मनिपूर में कि लपटे कम नहीं हो रहे थी या हर्याना में धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे के चाल के प्यासे हो गए हैं अरे ये बात हम कब समझेंगे कि अल्लह भगवान गोड जो भी है सब एक है पताए धर्म का सिलसरा कैसे शुरू है यह धर्म हम इंसानों ने शुरू में अपन उन तोर रहे हैं मैंने मानता कि कोई भी भगवान चाहेगा कि हम एक दूसरे का खून लखाएं अगर कहीं लिखा है तो I am 100% sure that is misinterpreted हम जिस डेश में रहते हैं भारत यहां रहने के लिए दिलों में नफरत पाल कर नहीं रहा जाएगा यहां रहने के लिए हमें दिलों में म अच्छी थी वो मात्र जरिया है जो हमें सही नितिजे तक ले जाएगा हम कब तक जात के नाम पर धर्म के नाम पर लड़ते रहेंगे इसी ना संजीनी तो हमारे हिंदुस्तान के टुक्रे कर दिये थे आपने अफरीकी देश सुदान के बारे जरूर सुना होगा कहते हैं स दुक की बात है कि यहां भी कुछ ही लोग है जो अमन नहीं चाहते प्रगती नहीं चाहते ताकि उनका दबदबा बना रहे हैं और लोग बेफकुप बन रहे हैं 2011 में दो हिस्सों में बटने से पहले सुदान अफरीका और अरब लीक का सबसे बड़ा देश था अगर हम खुद इसे तोडने पे तुले तो उसे कोई बचा भी नहीं सकता हम अपने मन की शांती के लिए and for a timing सिस्टेम को सरकार को दोश दे सकते हैं पर इस सच नहीं दोशी हम खुद हैं और हमें जानते हैं आखर में गुदारन देता हूँ मैं जिस जगा रहता हूँ ना वहाँ एक बड़ा सा होटल है अब इस होटल को दो भाई मिलकर चलाते रहें दोनों में किसी तरह की कोई मिस्सिनरिस नहीं आ गए फिर बात है एक दूसरे की इगो तक पहुंची दरसले भाई ने उनके अच्छे दिनों में अपने दूसरे भाई से उनकी जमीन पर होटल बनवाय था दोनों में डील थी है कि इसमें पर्टनर्शिक होगी होटल अच्छा खासा चल रहा था फिर दोनों में मन मुटा हुआ आज होटल बंद है इंकम जीरो और दोनों भाई अदालत में पिछले दो तिन साथ से अपने अपने वकिल को पैसा दे रहे हैं अच्छा अदालत का फैसला कल जो भी हो उसके बाद हमें ही अपने राज्य अपने देश और अपने घर को बचाना है चैनित